इस अफ़ते 101% दोस्तो रुबिना दिलैक को पड़ेगी डान वो भी सलमान खान के द्वारा मैं रहुल बहुत स्वागत करता हूँ आपका फीफा फूस में वीकेंग के वार की एक बहुत ही बड़ी प्रेडिक्शन वाली बात मैं आपको बताना चाहता हूँ हम सब को पता है कि घर के अंदर एक टासक हुआ जो की था मैडल वाला टासक योकि कैप्तेंसीर टासक में था बिड बॉज में वो मेडल टास्टिर शुरुवाद किया राहुल से उसके बाद वो मेडल गया इजास्थखान के पास फिर गया और अर्शी गया पिर लिद पूर पूरा दोस्त में पर क्या हुई बड़ी बात यहां पर सबसे बड़ी बात यह वी है कि उस पूरी practice के दौरान, यहां पर रुभीना दिलैक को कोशिश करनी चाहिए थी, इस बात का मुद्दा भी मनुन ने बनाया, इस बात का मुद्दा भी अजान ने बनाया दोस्तों, कि उनको कोशिश करनी चाहिए थी, हाथ पे हाथ नहीं बैठे रहना चाहिए था और आपको बताना चाहता हूं दोस्तों इसी वजह से ये पर्टिकुलर वजह से कही ना कहीं राहुल भी निकला था अगर आपको याद होगा तो राहुल बैदे ने बिल्कुल भी कोशिश नहीं की थी राहुल बैदे ने चलो रुबिना ने इत्युसी तो करी थी कोशिश अभी हमने जो देखा कल के एपिसोड में लेकि राहूल ने तो इत्युसी भी नहीं करी थी बट मैं यह कहना चाहता हूं कि रुबीना को कोशिश करनी चाहिए थी क्योंकि इस पर बाते बनाने का मुद्दा मिल गया इजास खान को बाते बनाने का मुद्दा मिल गया मनु बंजाबी को बाते बनाने का मुद्दा मिल गया जो कि मतलब जब से आया है तब से रुबीना के पीछे लगा हुआ है और अब दोस्तों यहां पर ये बार बहुत ही जादा चिंदा में बन गई है चिंदा का मिश्य बन गई है कि इस वज़े से हो सकता है चलास ली जाए विकेंट केभार पर जहां पर सलमान खान उनको बोलेस तो रहा है तो खुझी काली है नहीं डियुआ को सकता है के दुबारा से नया की शरू हुई यह तो हो सकता है कि अब दीमॉरलाईस किया जाई या फिर उसको अब दबाया जाए हो सकता है फिर उसके बाद धीरे धीरे उठाया जाए पता नहीं लेकिन येस हो सकता है कि रुबीना को डांट पिटे आपको क्या है कहना कमेंट सेक्शन में इसके बारे मुझे जरूर पता है चलता हूं मैं अपना ख्याल रखें